नमस्कार दोस्तों, jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि 12 सितंबर को NIFTY 50 की एक्सपायरी कैसे हो सकती है, बैंक निफ्टी और मिड कैप निफ्टी पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज के बारे में चर्चा करना जरूरी है। आज का अगर मैं समराइज करूं तो समरी में आपको ये पता चलेगा, अगर बैंक निफ्टी की आज एक्सपायरी थी, एचडीएफसी बैंक न्यूट्रल रहा। एचडीएफसी बैंक का न्यूट्रल रहना बैंक निफ्टी के लिए तो अच्छा नहीं है। अगर एचडीएफसी बैंक कुछ करे, या तो ब्रेकडाउन ही दे जाए यहां से जहां पर वो है, या फिर यहां से ब्रेकआउट दे जाए, तभी कुछ अच्छा हो सकता है। दूसरी चीज, आज सुबह सुबह हमको 51,000 के बेस के आसपास बैंक निफ्टी मिला। 51,000 का एक बहुत अच्छा बेस था, सपोर्ट था, और मैंने सुबह भी कहा था कि भाई 3 बार यहां से सपोर्ट पहले ले चुके हैं, 3-4 बार, तो वो सपोर्ट ने बहुत अच्छा काम किया। उसके बाद हम 51,300, 51,400 के अपसाइड का रुख हमने देखा, और वहीं से इक्यावन तीन, अ, चार सौ के आसपास से हमको फिर से नीचे का एक रुख दिखाई दिया, जिसमें कि आपको पता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पिट रहा था, और भी जो बैंक पिट रहे थे काफी पिट रहे थे, क्योंकि एचडीएफसी बैंक न्यूट्रल था, इसलिए वो धीरे-धीरे उसका इंपैक्ट नीचे को आया। फिर, फिर से आपको दिखाई दिया 51,200 टूटता हुआ, 51,100 टूटता हुआ, और लास्ट में धीरे-धीरे आते आते तो 51,000 भी एक बार को टूट चुका था। तो ये हुई आज की क्या सिनेरियो, समरी का सिनेरियो बैंक निफ्टी का। निफ्टी में भी आज, बैंक निफ्टी में भी और मिड कैप निफ्टी में भी पैसा सब में बनाने का मौका दिया। और जैसा कि मैं अक्सर बोलता होता हूं कि साढ़े दस ग्यारह बजे तक भाई जो मिल रहा है आपको सुबह सुबह लेके निकल जाओ, उसके बाद देखेंगे दो ढाई बजे के बाद कुछ देखना होगा तभी देखेंगे। बीच में खास करके अगर आप देखें 2 बजे तक, 11 बजे से लेकर 2 बजे तक किसी को कुछ नहीं मिलता सिवाय प्रीमियम मीटिंग के। और ये खास करके जिस इंडेक्स की एक्सपायरी है उसमें तो ऐसा अक्सर देखा ही जाता है। तो अगर कोई उस समय फंसा होगा तो वो दिक्कत में जरूर रहा होगा। दोस्तों, आप, आप लोगों के साथ इससे पहले कि मैं चर्चा करूं कि कल का निफ्टी का एक्सपायरी कैसे हो सकता है, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी किस तरह से चल सकता है, मिड कैप निफ्टी किस तरह से चल सकता है, एक बार मैं आप लोगों के साथ एक छोटा सा वीडियो शेयर करना चाहूंगा। जिस किसका है ये वीडियो है, जोर से बोलो मौर्य कैंपेन का, जोर से बोलो मौर्य कैंपेन क्या है जी। गणपति बप्पा को पुकार लगाओ, ट्रेडिंग का विजडम पाओ। चैंट कीजिएगा और उसके बाद आपको कहेगा allow to record video. Ganpati Bappa को पुकार लगाओ, ट्रेडिंग का विजडम पाओ। और उसके बाद दोस्तों क्या कहेगा, 1 2 3 4 गणपति की जय जयकार, जोर से बोलो एनी गणपति चैंट। और गणपति चैंट करेंगे तो आपकी प्रेयर सुन लेगा भगवान। और फिर प्रोसीड कीजिए। उसके बाद क्या होगा, अपना मोबाइल नंबर डालने के लिए आपको कहेगा, ओटीपी आएगा, ओटीपी जब आप दे देंगे उसके बाद ओटीपी के बाद आपको ब्लेस करेगा किस चीज से, कोई स्टॉक्स पर आपको राय देगा कि भाई आप ये 4-5 स्टॉक्स के ऊपर आपको राय देगा कि भाई ये स्टॉक्स आप रिकमेंडेड हैं। तो अगर ऐसी ही रिकमेंडेशंस आपको चाहिए तो लिंक दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप भी चैंट कीजिए, Ganpati Bappa Morya बोलिए और आप भी SAMCO से पाइए रिकमेंडेशंस ऑन स्टॉक्स। चलिए दोस्तों, इसके साथ साथ ये भी बता दूं, आज रात्रि में साढ़े आठ से साढ़े नौ, आज भी और कल भी दो दिन का प्रोग्राम रख रखा है Zoom एप्लीकेशन पे। जो भी लोग पार्टिसिपेट करेंगे इस चैंटिंग में, Ganpati Bappa Morya वाले में, तो हम अगर आप मेरे को screenshot भेजते हैं कि आपने इस पे किया है, अपना नंबर और screenshot भेजिएगा, तो आपको भी आज रात्रि साढ़े आठ से साढ़े नौ वाला जो बैच है, जो एक क्लास है, सॉरी not batch exactly, उसमें आप लोगों को फ्री एंट्री दी जाएगी। चलिए अब देखते हैं कि किस तरह से चल सकता है हमारा bank nifty, निफ्टी और कल की एक्सपायरी भी है, आपको पता है, उस पर भी कर लेते हैं चर्चा। सबसे पहले बैंक निफ्टी की चर्चा करते हैं। बैंक निफ्टी जैसा मैंने आपको बताया ही है, हमने कल बात की थी कि फिफ्टी वन ट्रिपल सेवन के नीचे, fifty one one double seven sorry, इक्यावन एक सौ सतहत्तर के नीचे वीक रहेगा। क्यों? ये पिछले दिन का लो था, लेकिन जब इसने रीगेन कर लिया उसको, वहीं से एक अपसाइड का रुख मिलता जो कि आपको पिछले दिन के हाई तक लेके जाता। पिछले दिन का आया था fifty one three three double six और वो भी आपको प्राप्त हुआ। उसके बाद ज्यादा देर वहां टिक नहीं पाया, दस एक मिनट टिका, उसके बाद नीचे का रुख हुआ, फिर से fifty one one double seven टूटा, तो आपको पता था कि अब भाई इक्यावन हजार आ सकता है। उसके बाद बहुत देर हो गई, बहुत देर की उसने प्रीमियम मीटिंग करता रहा, बायर को इस जगह पे किसी को कुछ नहीं दिया, पर लास्ट में जाकर उसने fifty thousand nine forty seven का एक बार लो लगाया और इक्यावन हजार दस के आसपास की है क्लोजिंग बुधवार को बैंक निफ्टी ने। अब अगर हम देखेंगे बैंक निफ्टी की बात देखेंगे तो बैंक निफ्टी में आपको पता चलेगा कि क्या सिचुएशन रही है। आइए जरा एक बार को बैंक निफ्टी पर देखते हैं कि क्या हुआ है। बैंक निफ्टी में एडवांसेस में तीन है, डिक्लाइंस में नौ है। आईसीआईसीआई बैंक फ्लैटिश कहूंगा, फ्लैटिश था, पॉजिटिव तो नहीं कहूंगा, हालांकि ठीक है पॉइंट जीरो सिक्स ग्रीन में है। एयू बैंक कोई बहुत बड़ा वेटेज नहीं है, एक्सिस बैंक भी ग्रीन में ही बंद तो जरूर हुआ है, लेकिन इसको मैं सिर्फ और सिर्फ फ्लैटिश ही कहूंगा। बंधन बैंक पिट रहा था, पिट रहा था पीएनबी, और सबसे बड़ा ड्रैगर जो एक्चुअल में ड्रैगर जिसको मैं बोलूंगा वो है एसबीआईएन। क्यों? बड़ा वेटेज है और डेढ़ परसेंट से ज्यादा पिटा था आज। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक भी पिट रहा था और पिट रहा था बैंक ऑफ बड़ौदा भी। अब बात कर लेते हैं NIFTY 50 की। NIFTY 50 की कल को एक्सपायरी है। क्लियर बात हुई थी हमारी कि भाई पच्चीस एक सौ तीस के ऊपर ही हम बाइंग के बारे में सोचेंगे अब, और आज पच्चीस एक सौ तीस आया ही नहीं, आपके सामने है। और उसके बाद आपको पता था कि भाई अगर हमको कोई भी, कोई भी डाउन साइड का रुख मिलता है, यहां से देखिए थ्री कौन से कैंडल्स बने यहाँ पे। अब आप यहां से अगर देखना स्टार्ट करें, एक बार भी कोई भी इसने सिग्नल कैंडल्स पे ऐसा नहीं दिया कि रिवर्सल का कोई साइन दे रहा हो या कहीं पर भी कोई आपको थ्री कैंडल थ्योरी बन रही हो। यहां पर आपकी थ्री कैंडल थ्योरी बनी, थ्री ब्लैक क्रोज बने और उसके बाद आपको पता था कि भाई नीचे का रुख अब तैयारी कर रहा है और लास्ट तक आते आते आपको पिछले दिन का लो भी टेस्ट करा दिया twenty four eight ninety five ninety six और उसके भी नीचे चौबीस आठ सौ पिचासी तक लग के आया। अब बात कर लेते हैं कि NIFTY 50 में जो 122 पॉइंट सवा सौ पॉइंट नीचे हमारी क्लोजिंग हुई है, उसको कौन कौन गिरावट को कौन कौन फ्यूल कर रहे थे? भाई सबसे ज्यादा पिटा है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स पिटा है नौ सौ छिहत्तर रुपए पे आ गया और लोग क्या सोच रहे थे बारह सौ पे आएगा, बारह सौ पे आएगा। ठीक है भाई, आएगा तो आएगा, जब आएगा तो देखेंगे। ओएनजीसी भी पिटा है, ओएनजीसी के पिटने का आपको पता है कारण क्या था, आपको पता है crude ऑयल की क्या सिचुएशन है। crude ऑयल पिट गया, इसके कारण ओएनजीसी भी पिट गया, विप्रो भी पिटा है, एलटी भी पिटा है और पिटा है अदानी इंटरप्राइजेस भी। वहीं बजाज ऑटो जबरदस्त तेजी दिखा रहा है भाई। Asian Paints, crude oil, crude oil के भाव कम हुए, एशियन पेंट्स को फायदा ही फायदा, सबसे ज्यादा फायदा एशियन पेंट्स को ही है। बजाज फाइनेंस भी अच्छा चल रहा था, श्रीराम फिन भी अच्छा चल रहा था और ब्रिटानिया भी अच्छा खासा तेज चल रहा था। अब दोस्तों एक बार को हम लोग जरा देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी के जो लेवल्स हैं उनकी क्या स्थितियां हैं, उसके बाद फिर मिड कैप पे चलेंगे। बैंक निफ्टी के लेवल्स की एक बार बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी के लेवल्स के लिए हमको वन आवर के चार्ट पे जाना पड़ेगा और बैंक निफ्टी में अब याद रखिएगा 51,010 यानी कि इक्यावन हजार पे बहुत अच्छा सपोर्ट है, वहीं पर क्लोज हुआ है। इक्यावन हजार के नीचे हम वीक हैं, इक्यावन हजार के ऊपर हम स्ट्रांग हैं। ठीक है जी। तो खैर हमारा लेवल जरूर, इसमें कोई शक नहीं कि 51,420 आता है, लेकिन मैं ये सोचता हूँ 51,420 से पहले एक बार को अगर हम इस लेवल से ऊपर जाना स्टार्ट करते हैं, 51,200 के ऊपर जाना स्टार्ट करें, 200, 210 से ऊपर, इक्यावन दो सौ दस के ऊपर अगर जाना स्टार्ट करेंगे तो हम एक बार को बाय साइड के बारे में सोच लेंगे। 51,420 के लिए 210 के बाद सीधा सीधा मैं लेवल ही 51,420 लगा रहा हूं। 51,420 अगर ब्रीच होता है then we might be able to see somewhere around 51,514, 515, इक्यावन पांच सौ चौदह, इक्यावन पांच सौ पंद्रह। और अगर वो भी ब्रीच हो गया तो दोस्तों एक बार को हम ये लेवल देखने के लिए जा सकते हैं विच इज 51,680, इक्यावन छह सौ अस्सी का level. On the down side 51,000 के नीचे वीकनेस हो जाएगी, लेकिन आज का लो है 50,947। हम 50,947 को क्या देंगे, रिस्पेक्ट देंगे। पचास हजार नौ सौ सैंतालीस को हम रिस्पेक्ट दे रहे हैं। अगर 50,947 के नीचे जाना स्टार्ट करेगा तभी हम सोचेंगे सेल साइड के बारे में। 50,947, पचास नौ सौ सैंतालीस के नीचे क्या रहेंगे हमारे लेवल्स? 50,947 के नीचे हमारा लेवल जो आएगा वो आएगा ये ये आएगा जी हमारा लेवल सीधा सीधा पचास हजार सात सौ छियासी, that is fifty thousand seven eighty six. Fifty thousand seven eighty six भी टूटा अगर तो then we might be able to see levels of fifty thousand five sixty, five sixty eight, पचास हजार पाँच सौ अड़सठ, पचास हजार पाँच सौ सत्तर के आसपास के लेवल्स देखने को प्राप्त हो सकते हैं। यानी कि इक्यावन दस दो सौ दस के ऊपर, फिफ्टी वन टू हंड्रेड टेन के ऊपर हम बाय साइड के बारे में सोचेंगे, पचास नौ सौ सैंतालीस के नीचे हम सेल साइड के बारे में सोचने लग जाएँगे। अब बात कर लेते हैं जरा निफ्टी मिड सेलेक्ट की, यानी कि निफ्टी मिड कैप इंडेक्स की। निफ्टी मिड कैप इंडेक्स ये देखिए, हमने बिल्कुल क्लियर बात की थी कि तेरह हजार निन्यानवे, तेरह एक सौ जो है वो बहुत अच्छा सपोर्ट है। आज हम उसके आसपास ही ओपन हुए, आज हम सुबह उसके आसपास ही ओपन हुए, माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, एक घंटे का चार्ट लग गया मेरे से, सॉरी सॉरी गाइस, मैं भी वही कहूँ कि ओपन तो हम जो ऊपर वाला लेवल था उसके ऊपर तेरह दो सौ चौदह के आसपास हम ओपन हुए, उसके ऊपर ही ओपन हुए। हम लोग पहले ही बाय साइड में ओपन हो रहे थे और उसके बाद आपको पता है कि थर्टीन टू हंड्रेड फोर्टीन के ऊपर जब हम जाने लग गए, थर्टीन टू फोर्टी सिक्स का हमारा लेवल था। तेरह दो सौ छियालीस के ऊपर अगर देखेंगे तो पंद्रह मिनट की दो कैंडल्स नहीं सस्टेन हो पा रही थी। अगर सस्टेन होती तो तेरह दो सौ नब्बे के लिए अपसाइड के लिए जाते, और वहीं से हमको थर्टीन टू फोर्टी सिक्स से ही क्या मिला, रेजिस्टेंस मिला। तेरह दो सौ चौदह भी टूट गया, थर्टीन टू हंड्रेड फोर्टीन ही नहीं टूटा, फिर हम तेरह एक सौ की तरफ आ गए और थर्टीन जीरो एट टू का लो लगाया, क्लोजिंग हुई है तेरह हजार एक सौ पंद्रह, एक सौ सोलह पे, थर्टीन वन वन सिक्स पे। अब कल को क्या है, कल NIFTY 50 की है एक्सपायरी, तो ऐसा करता हूँ NIFTY 50 की एक्सपायरी के लिए ऑप्शन चेन तो आप लोगों को पता है आज रात को मैंने डिस्कस करनी करनी है, एट थर्टी वाला जो अपने उसमें कर रखा है Zoom पे। तो मैं ऐसा करता हूं कि लेवल्स ही निकाल लेते हैं, लेवल्स पर बात कर लेते हैं कि क्या रह सकते हैं हमारे लेवल्स। अब देखिए चौबीस नौ सौ अट्ठारह, चौबीस नौ सौ पे बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मैंने आप लोगों को आज सुबह भी बताया था। क्यों बताया था? चौबीस, अब हम चौबीस आठ सौ पिचासी का लो जो है ये एक सपोर्ट मान रहे हैं। ट्वेंटी फोर एट एट्टी फाइव तक का कोई भी डिप है वो बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है, यानी चौबीस नौ सौ, चौबीस आठ सौ पिचासी एक अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है। इसके नीचे हम सेल साइड पे आ जाएंगे चौबीस आठ सौ पिचासी, ट्वेंटी फोर एट एट्टी फाइव के नीचे। ट्वेंटी फोर एट एट्टी फाइव टूटता है तो twenty four eight forty, eight forty one, चौबीस आठ सौ चालीस, इकतालीस तक के लेवल आ सकते हैं। और अगर चौबीस आठ सौ इकतालीस टूट गया तो दोस्तों एक बार को हमको चौबीस आठ सौ तीन, ट्वेंटी फोर एट जीरो थ्री दिख सकता है, और ट्वेंटी फोर एट जीरो थ्री अगर टूटा तो चौबीस सात सौ पचास, सात सौ तिरपन, twenty four seven fifty, seven fifty three तक के डाउन साइड के लेवल्स हमको देखने को मिल सकते हैं। अब ठीक है, चौबीस नौ सौ तक का कोई डिप आता है, आज जैसे डिप मिला भी है वो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बट फिर भी मैं ये कहूंगा कि अब हमको जब तक चौबीस नौ सौ, चौबीस नौ सौ पचास के ऊपर, ट्वेंटी फोर नाइन फिफ्टी के ऊपर ही हम लोग बुलिश होंगे। ट्वेंटी फोर नाइन फिफ्टी के ऊपर अगर चलना स्टार्ट करते हैं तो एक बार को हमारा जो लेवल आता है वो आता है twenty four nine ninety one, चौबीस नौ सौ इक्यानवे और पच्चीस हजार का एक लेवल जो है वो अब हमारे लिए थोड़ा सा रेजिस्टेंस का काम तो कर ही रहा है, क्योंकि वहां पर भी कॉल राइटर्स आ चुके हैं। अगर उसके बाद चलना स्टार्ट करते हैं तो पच्चीस हजार अड़तीस, twenty five thousand thirty eight, twenty five thousand thirty eight अगर ब्रीच कर दिया तो twenty five thousand eighty five, eighty six, पच्चीस हजार पिचासी, छियासी, और अगर ये पार कर गए ना समझो तो ये समझ लीजिएगा फिर यहाँ पे पच्चीस एक सौ का जो कॉल राइटर है वो थोड़ा अभी स्ट्रांग तो है ही, लेकिन अगर वो टूट गया, अगर पच्चीस हजार एक सौ के ऊपर हम या उसको दस मिनट भी अगर वहां पे रुके तो ये समझ लीजिएगा twenty five thousand one hundred के बाद one thirty one, one thirty five तक के लेवल्स सीधे सीधे आते हुए हमको प्राप्त हो सकते हैं। अब दोस्तों ये याद रखिएगा कि अब हम बात कर लेते हैं निफ्टी मिड कैप के जो चार्ट है उसके लेवल्स की भी कर लेते हैं बात। तो हम निफ्टी मिड कैप के लेवल्स की बात करते हैं, फिफ्टीन मिनट्स का चार्ट है ये, पंद्रह मिनट के चार्ट पे बात कर लेते हैं निफ्टी मिड कैप की। तेरह दो सौ पचपन, तेरह दो सौ पचपन, तेरह दो सौ छप्पन अब तक जो आज का हाई है उसके ऊपर चलकर ही हालांकि बाय बनता है, बट हम लोग क्या करेंगे, thirteen two hundred, thirteen two hundred अगर प्राप्त होता है तेरह दो सौ के बाद अप साइड के बारे में सोचने लग जाएंगे, जो कि हमको तेरह दो सौ पचपन, तेरह दो सौ छप्पन की ओर लेके जा सकता है। और थर्टीन टू फिफ्टी सिक्स भी अगर ब्रीच होता है तो thirteen two ninety three, two ninety four तक के लेवल्स हमको एक बार को देखने को हो सकते हैं प्राप्त। On the down side my dear friends, तेरह हजार एक सौ सोलह पर हमारा लो लगा है, थर्टीन जीरो एट थ्री, तेरह हजार तिरासी बहुत अच्छा सपोर्ट रह सकता है, तेरह हजार बयासी तिरासी जो कि लो है आज का, जब तक वो नहीं टूटेगा सेल साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। हाँ, वहां तक का कोई डिप आता है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकता है, उसके नीचे आ सकता है थर्टीन थाउजेंड फोर्टी सेवन, तेरह हजार सैंतालीस, और अगर तेरह हजार सैंतालीस भी टूटा तो तेरह हजार दस से तेरह हजार अठारह, thirteen thousand ten to thirteen thousand eighteen भी हमको देखने को मिल सकता है निफ्टी मिड कैप पर। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी लिंक दे रखा है, जो Ganpati Bappa Morya कैंपेन है SAMCO का, उस पर जाके आप क्लिक करके अपनी स्टॉक की रिकमेंडेशंस ले सकते हैं। जल्दी कीजिए, देर मत लगाइए। इसके साथ साथ आप लोगों को ये बता देना चाहता हूं कि आज रात्रि और कल रात्रि साढ़े आठ बजे Zoom एप्लीकेशन पर अपना एक, एक घंटे का सेशन चलने वाला है। जो भी पार्टिसिपेट करेंगे, जो भी अकाउंट खोलते हैं अगर SAMCO में, तो अपना screenshot भेज सकते हैं और लिंक ले सकते हैं Zoom एप्लीकेशन का एट थर्टी के प्रोग्राम का। लेकिन ये लिंक सिर्फ आठ सवा आठ तक ही दे पाऊंगा, उसके बाद शायद ये लिंक ना दे पाऊं। और साथ साथ ये भी बता दूं कि अठारह सितंबर से नया बैच भी स्टार्ट हो रहा है, तो अगर आपने सोचा है कि बारह दिन के बैच में रजिस्टर करना है तो देर किस बात की, आज ही रजिस्टर कीजिए। ट्वेल्व डेज का बैच है, nine thirty to ten thirty P M ये बैच चलेगा Zoom एप्लीकेशन पे, और जितने भी पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनको इसकी रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड की जाती है।
याद रखिएगा कि जो भी बातचीत इस वीडियो में की गई है सिर्फ और सिर्फ अकेडमिक पर्पसेस से की गई है, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कर सकते हैं बातचीत। उम्मीद करता हूँ वीडियो को आप ऑलरेडी लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। And my dear friends, if you have not subscribe to the channel, do subscribe now. Thank you very much. Have a great day and best of luck for Nifty 50's expiry. Bye bye.